आउजबिल्लाहिमेन श्रीटवान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रॉख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों, मुष्ण एक बार फिर आप लोगों के खिदमत में हाविर है दोस्तों, आज की जो मेरी असाइंडमेंट है वो ENG201 Business and Technical English Writing के हवाले से है जो हमाने असाइंडमेंट नमबर 1 आई हुए है, मुझे काफी सारी रिक्वेट्स आ रहे हैं दिंके सारा हमें इसका स्लूशन चाहिए तो उन रिक्वेट्स को मंदर नज़ा रखते हुए मैंने ये वीडियो बनाई है और उमीन करता हूँ के आप लोगों को इससे काफी आईडिया मिलेका और काफी हल्प मिलेकी तो प्रिपेर दियूर असाइंडमेंट और मैं साथ ये भी बताचा चाहिए चलू हूँ के अबरी वीडियो विच आई है रिकॉड़िड फर यू इस गिव यू फर टेकिंग अईडिया और अपने असाइंडमेंट बनाने काफी है इस नाट बेस्ट ऑन दे कंप्लीट स्लूशन या आपको कंप्लीट स्लूशन कभी भी नहीं देती है तो आप उसे आईडिया लिया अपने असाइंबंट की तरस देखते हैं कि इस आउसाइंडमेंट में हाया क्या वह है हमारी पर एलयन रोटीन के हम लोग आसाइंडमेंट चुडो करने से पहले रिकॉर्मेंट को देखना बहुत ज़रूरी है क्योंको जब तक हमें रिकॉर्मेंट से समय नहीं आएंगे तो हम अपनी एफर्मिल नहीं बिना सकते हैं. इस के मेरे में दो क्वेस्टन दिये गई हैं और इन दो क्वेस्टन के मेरे जो फास्ट वाला क्वेस्टन है ये क्या है जी? अपर क्र सकते हैं जाक आने सकते हैं. हमने फिरस जो है super structure को जो correct मोंते अब super structure है उसको select करना है element from the given list in जो उपर list दी गई है and write it और हमेंने इसे लिख देना against each question हर question के against in the following table जो हमें table दिया गया just हमने element select करने है और which element related to which question just हमने याद पाना है अगे next question है जी your country has to proposal to open a cafeteria in virtual university of pakistan तुमिस is now in order to gain the success at cater the need of the student you need to know the crowd trend of food among the students and security member keeping in view of the above scenario write down the methodology section of the empirical research report note क्या है जी इसमें note दिया गया के your methodology section should be compresses of 300 to 350 word हमने methodology बतानी है फिरस हमने complete report नहीं देनी है यह करना है जी तो आईए हम लोगे इसके solution के तरफ चलते हैं इसमें एक table दिया गया और इस table के अंदर हमें question दिया गया और हमने यह बताना है के which question is relate to which element of structure of empirical research के कौन से element जो है वो कौन से super structure element के साथ relate करता है हमने मैंने यहां पर detail का भी एक से column बना दिया है in the detail column I have write the short detail of the super structure element of the empirical research उसके छोटेफी detail बता दिया बैट वो क्लियर यू के इसका element का मक्सब क्या है इसमें first question है जी why is your research important to us यह introduction का element के अंदर फॉल करता है और in this part we have to define the problem and given their solution इसमें हम problem बताते हैं के problem है क्या और मुख्ली solutions के बारे में बताते हैं के how to solve this problem क्या हम इस problem को कैसे कैसे solve मतलब कर सकते हैं second question है what where you think to find out और यह हमारा जो super structure element है वो objective author research है in this part we have to define the question about what are we going to do क्या हम करने क्या जा रहे हैं के how to हम उस problem को solve करने के लिए क्या करने जा रहे है how do you interest interpret result यह हमारा discussion के अंदर आता है in this part we have to discuss about the solution of the problem हम फिरू उस problem का solution बता रहते हैं what is the significance of results यह conclusion के अंदर आता है in this part we have to discuss about that how our solution is related to our problem के हमने जो solution दिया है वो कैसे हमारी problem के साथ मतलब relate करता है या कैसे वो मतलब उसको solve करने में हमारी help out करता है what do you think we should do यह recommendation के अंदर आता है in this part we have to discuss about how to apply that solution के हम उस solution को जो हमने दिया है उसका apply कैसे करेंगे और अगर हमें future में कोई मसला आता है तो उसको हम कैसे solve करेंगे यह with regard to the question number one मैंने मतलब लिखा है आगे second question है जी second question के अंदर हमें पुछा गया के you have write down the methodology of an empirical research हमें एक case दिया गया in which we have we are going to open a cafeteria in the VU premises उसकी हमने methodology लिखनी है और that will compress is of 300 words to 350 words मतलब यह 300 यह 300 अलफाज होने चाहिए मैंने यहां पर short लिखा है आप इसको आगे detail में लिखेंगे ठीक है मैं आपको समझा देता हूं कि यह मैंने कैसे है इसमें type of research है we have two type of research quantitative and qualitative quantitative research जिसमें हम जो data है numerical values के अंदर calculate करते हैं for example मैं पूछता हूं के are you agree with that we are going to open a cafeteria in the virtual university of Pakistan and we have give the two option to the students yes or no ठीक है और या हम जो है yes को one दे रेते हैं और no को two दे रेते हैं तो वो या तो one में जवाब देगा या फिर two में देगा तो इस तरीके से हम वो quantitative के अंदर data collect कर रहे हैं दूसरा के qualitative qualitative research ऐसी research होती है जिसमें हम जो है numerical values के अंदर data नहीं के description के अंदर के हम जो है employee की performance को मेर करना चाहरे है ठीक है या तो वो good होगी या fair होगी या satisfactory होगी तो these are description of that research description में है मतलब इनके साथ हमने कोई values attached नहीं की है one two three नहीं लगाया तो this research is belong to the qualitative type of research तो आप इसको जो है यह जो हमें given case दिया गया in which we have we are going to contact an empirical study about the quantitative research because we have make a question and distribute among the faculty members as well as the students as well as the principal or dean of that university to collect the data और यह हमारा quantitative होगा उसके बार data collection source है हमारे पास different data collection source होते हैं from which we have to collect the data और उसके अंदर हमने सबसे पहले primary source मैंने लिख दिया है primary source है मैं आपको सुम्चाहा देता हूँ कि primary source is the source where we have to collect the data initially from the beginning हम बिलकुल start से जो है वो data collect करते हैं तो इसके अंदर हमने question year बनाना है उसके अंदर हम data खुद collect कर रहे हैं so that's why I have used the primary source for data collection tool इसके बाद है data collection tool के अंदर और instrument we have used the questionnaire and to collect the data from respondent of the study या empirical study तो यहां पर मैंने सिरफ question ने लिख दिया तो आप तो उसका पूरी detail के साथ लिकना है we are using the questionnaire to collect the data from the respondent या we have used the questionnaire as an instrument to that empirical study अगे next जो हमें दिया है वो subjects and participants है subjects and participants के हमारी study के participants है वो कौन से होंगे from where I have to collect the data हमें हमने data कहां से collect करना है वो मैंने इसमें लिखती है के we are going to collect the data from the students as well as the faculty member of that university के हमने जो है वो students से data collect करना है और faculty member से के is there any need to open that cafeteria के वो वहां पर cafeteria open करने की जरूरत भी है या नहीं इस हवाले से हम data collect करने जा रहे हैं और उसके जो हमारे participants के subjects है वो हमारे student या faculty member है इसके अंदर एक field work or data collection है तो वो हम data collection करेंगे कैसे we have make a questionnaire and sent in to the participant of our project या of our empirical study via email or WhatsApp और हम फिर उसके against वो सारा data collect करेंगे last में जो एक option दिया हुआ है वो है data processing and analysis जब हम सारा data collect कर लेते हैं तो फिर हम उसको computer software packages के अंदर डालते हैं we can use Excel or we can use the SPSS that is the statistical software to conduct the research ये भी एक मतलब है और पूरी दुनिया के अंदर यूज किया जाता है तो यहां पर we have write down the SPSS variant 2.0 या इसके लिए test भी आ चुके हैं तो हम वो कोई साभी variant यूज करके वो values जो हमने collect की हैं वो सारी इसके अंदर enter कर सकते हैं और we can use the mean value technique to analyze the whole data और फिर हम जो है वो बाकी के जो empirical research के super structure के element है उनको fill करेंगे ये just वो जो हमें एक method वाला part दिया हुआ है उसको methodology भी कहते हैं तो this will relate to only our methodology portion और इसको हमने फिर 300 words या 350 words के अंदर मैंने यहां पर short description दिये हैं आप खुद थोड़ी सी effort करें और अपनी ये जो आया हुई या assignment या GDP है आप उसको send कर दें दोस्तों ये है हमारा मकलब वो जो आया हुआ है assignment number ENG 2-1 की assignment है उमीद है आप लिकों को इससे काफी help मिलेगी to prepare your assignment short मैंने खूद लिखा है मैं पूरी भी लिख सकता था लेकिन मैंने नहीं लिखा है तो आप इससे idea लेजिए और अपनी assignment write कीजिए थैंक्यू वरी मैच दोस्तों और last में मेरी website जुरूर देखिए उसका मैने final term के हवाले से काफी फारा material upload कर दिया है और उसका URL www.vusfs.com थैंक्यू वेरी मुश आफ्टों आफिव